Hey guys welcome back to Knotty Stitches. आज की इस वीडियो में हम लेफ़्ट ओवर फैब्रिक से एक ब्यूटीफुल सा Scrunchie बनाएँगे। इसके लिए मैंने फैब्रिक की एक स्ट्रिप कट की है, जिसकी लंबाई है चौबीस इंच और चौड़ाई हमें इसकी लेनी है चार इंच। अब हम इसे बीच में से फोल्ड करेंगे और इसकी राइट साइड अंदर की तरफ़ आएगी और रॉन्ग साइड हमारी बाहर की तरफ़ आएगी। अब हम ऊपर से दो इंच कपड़ा छोड़ देंगे और यहाँ पर एक सिलाई लगाएँगे बारीक बखिए से। बिल्कुल सीधी हमें यहाँ पर सिलाई लगानी है। साइड से थोड़ा थोड़ा कपड़ा हम छोड़ देंगे और इस तरीके से सिलाई लगाएँगे। अब हम इस तरफ़ भी दो इंच कपड़ा छोड़ देंगे और यहीं पर सिलाई पक्की करके ख़त्म कर देंगे। अब हम इसे पलट के सीधा कर लेंगे। इस तरीके से किसी नुकीली चीज़ की हेल्प से हम इसको पलट देंगे सीधी तरफ़। अब हम इसकी किनारी पर सिलाई लगाएँगे। तो दोनों किनारियों को हम इस तरीके से एक दूसरे के साथ मैच करेंगे और यहाँ पर सिलाई लगाएँगे। इस तरीके से हम अंदर की तरफ़ सिलाई लगा लेंगे। बिल्कुल सफाई से एक दूसरे के ऊपर हम इन कपड़ों को रखेंगे और बारीक बखिए से हम इनको अच्छे से सिल देंगे। इस तरीके से। अब हम इसको इस तरह से सीधा करेंगे और अब हम इसके अंदर elastic डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने सिंपल elastic ली है, थोड़ी पतली वाली, और इसकी लंबाई ली है मैंने साढ़े छः इंच। आप गोल वाली elastic भी ले सकते हैं, बस elastic थोड़ी सी मज़बूत होनी चाहिए। तो यहाँ पर मैंने साढ़े छः इंच लंबी elastic ली है और अब हम इसको यहाँ पर अंदर की तरफ़ डालेंगे इस तरीके से। और elastic के दोनों किनारों को एक दूसरे के साथ हम मैच करेंगे और अब हम यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। बारीक बखिए से इसको हम अच्छे से सिल के अटैच कर देंगे। सात आठ बार इसके ऊपर हम सिलाई घुमा देंगे ताकि ये elastic बाद में इजीली खुले नहीं। अब हम इसको अंदर की तरफ़ करने के बाद ऊपर वाले कपड़े को अच्छे से फोल्ड करेंगे इस तरह से और इसके ऊपर हम मैचिंग धागे से सिलाई लगाएँगे।
इस तरीके से बहुत ही सफाई से हमें इसके ऊपर की तरफ सिलाई लगानी है, क्योंकि इस तरह की छोटी-छोटी accessories बनाते हुए हमें सफाई का ख़ास ध्यान देना चाहिए, नहीं तो लुक अच्छी नहीं आती। तो ये देखिए, यहाँ पर हमारा ब्यूटीफुल सा Scrunchie बनकर तैयार हो गया है। इसी तरीके से आप लेफ़्ट ओवर फैब्रिक का इस्तेमाल करके अलग-अलग कलर्स में Scrunchie बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो गाइज़, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरे वीडियोस के रेगुलर अपडेट्स मिल सकें। इसके साथ ही आप मुझे Facebook और Instagram पर भी फॉलो कर लीजिएगा, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। तो guys, thank you so much for watching. Bye bye.